Samajwadi party के सबसे बड़े गढ़ Mainpuri में इस बार राजनीतिक हलचल कुछ अलग है। भारतीय जनता पार्टी इस बार योगी के बुलडोजर फैक्टर के सहारे मुलायम परिवार के मजबूत किले को ढाहने के लिए पूरा जोर लगा रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार स्थानीय लोगों से बातचीत पर पता चलता है कि जहां पहले कभी मुलायम और अखिलेश के ही प्रशंसक मिलते थे, वहां इस बार योगी की तारीफ भी कम नहीं हो रही है। कानून व्यवस्था के मुद्दे पर और कोरोना संकट के दौर में मुफ्त राशन को लेकर योगी सरकार को अच्छा समर्थन मिलता दिख रहा है। पंजाब के अभिनेता और लाल किला हिंसा के आरोपी Deep Siddhu की Haryana में Sonipat के पास एक सड़क दुर्घटना में मौत हो गई। Sonipat पुलिस ने Deep Siddhu की मौत की पुष्टि की है। बताया जा रहा है कि सड़क हादसे में उनकी मौके पर ही मौत हो गई थी। Deep Siddhu पिछले साल लाल किला हिंसा मामले में आरोपी भी थे। अभी तक मिली जानकारी के अनुसार हादसा पश्चिमी परिधीय एक्सप्रेसवे पर Haryana के खरखोदा के पास हुई। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने मंगलवार को कहा कि उनकी सरकार अफगानिस्तान में Taliban शासन को एकतरफा मान्यता नहीं देगी क्योंकि इस कदम से वह अलग थलग पड़ जाएगा और देश में आर्थिक सुधार के प्रयासों को धक्का लगेगा। खान ने जोर दिया कि इसको मान्यता देने के लिए इस क्षेत्र के देशों को संयुक्त प्रयास करना होगा। नोएडा विधानसभा से Congress प्रत्याशी और पार्टी की स्टार प्रचारक पंखुड़ी पाठक की अश्लील फोटो बनाकर blackmail करने का प्रयास किया गया है। आरोपी ने रवि किशन के नाम से फर्जी सोशल मीडिया आईडी बनाकर एक लाख रुपये मांगे हैं। इस संबंध में प्रत्याशी के पति ने साइबर क्राइम थाने में शिकायत दी है। Gaziabad में सगाई के दौरान दूल्हा पक्ष ने शगुन में दुल्हन को नकली गहने चढ़ा दिए। पता लगने पर दुल्हन पक्ष ने विरोध जताया तो दूल्हा पक्ष ने बंधक बनाकर हत्या की धमकी दे डाली। इसके अलावा क्रेटा कार व 20 लाख की मांग पूरी न होने पर दूल्हा पक्ष बारात लेकर नहीं आया, जिसके बाद दुल्हन के पिता ने सिहानी गेट थाने में तहरीर दी। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने Congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और महासचिव Priyanka Gandhi पर करारा हमला बोला है। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने Priyanka Gandhi को बच्चा करार दिया। हालांकि कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा कि वो Priyanka Gandhi और राहुल गांधी के बारे में कुछ नहीं बोलेंगे।
कर्नाटक में हिजाब विवाद अभी थमा नहीं है। राज्य की बसवराज बोम्मई सरकार ने अब तुमकुरु जिले में भी धारा 144 लगाने का ऐलान किया है। यहां कॉलेजों के दोबारा खुलने के बाद एहतियात के तौर पर यह कदम उठाया गया है। प्रशासन की कोशिश है कि शैक्षणिक संस्थानों के आसपास किसी भी तरह की हिंसा को रोका जाए। राज्य में अब तक कुल नौ जिलों में धारा 144 लगाया जा चुका है।
यूपी में सात चरणों में हो रहे विधानसभा चुनाव के अंतिम चरण के लिए नामांकन का दौर जारी है। सातवें चरण में पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी और उससे सटे पूर्वांचल के आठ जिलों में चुनाव होना है। सत्रह फरवरी तक नामांकन दाखिल किया जा सकता है, यानी अब केवल दो दिनों का ही समय है। इसके बाद भी भाजपा सपा दोनों गठबंधनों में अब तक 18 सीटों पर प्रत्याशियों का चयन नहीं किया है। जिन सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा नहीं हुई है उनमें ज्यादातर जिले की शहरी सीटें हैं। गंगूबाई काठियावाड़ी जल्द सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। संजय लीला भंसाली की फिल्म का काफी समय से इंतजार किया जा रहा है, लेकिन रिलीज से पहले यह विवादों में घिर गई है। फिल्म में आलिया भट्ट मुख्य किरदार में हैं। उनके साथ अजय देवगन कैमियो रोल कर रहे हैं। गंगूबाई के परिवार वालों ने फिल्म को लेकर नाराजगी जाहिर की है और अब इस पर कोर्ट की ओर रुख किया है। उनके वकील का कहना है कि ट्रेलर देख परिवार हैरान है। एक ऐसी महिला जिसने समाज के लिए इतना काम किया उसे सेक्स वर्कर की तरह दिखाया गया है। राखी सावंत अपने पति रितेश सिंह से अलग हो गई हैं। बिग बॉस 15 में पहली बार रितेश सार्वजनिक रूप से सामने आए थे। शो से निकलने के कुछ ही समय बाद दोनों अलग हो गए। राखी सावंत ने एक पोस्ट लिखकर जब इसके बारे में जानकारी दी तो सभी हैरान रह गए। उन्होंने इंटरव्यू भी दिए जिसमें उन्होंने अपना दर्द बयां किया। अब राखी को पपराजी ने उन्हें अपने कैमरे में कैद किया, जहां वह रितेश के बारे में बोलते बोलते रो पड़ती हैं। लंबे वक्त तक चली गफलत के बाद Shahid Kapoor star film Jersey के मेकर्स ने रिलीज डेट ऐलान कर दी है। फिल्म 14 अप्रैल को सिनेमाघरों में रिलीज होनी है। शाहिद कपूर ने ट्वीट करके बताया, ये बताते हुए बहुत बहुत खुशी हो रही है कि हमारी प्यारी फिल्म जर्सी 14 अप्रैल 2022 को दुनिया भर के सिनेमाघरों में रिलीज होने जा रही है। आपसे थिएटर्स में मुलाकात होगी। शाहिद कपूर की फिल्म की सीधी टक्कर साउथ की फिल्म केजीएफ से होने वाली है।